बात करेंगे अपन मोरो रिफ्लेक्स की तो मोरो रिफ्लेक्स क्या होगा ये बच्चा हो गया निवबन हो गया इस निवबन बेबी के हैड के निचे से अपन क्या करेंगे सपोर्ट को अटाएंगे यानि अपन क्या करेंगे बच्चे को हतेली पे लेंगे उसका सीर और इसको तो बच्चा क्या करेगा extremities को फैलाएगा और extremities को फैलाना करेगा अपना abduction बच्चा क्या करेगा abduction करेगा और abduction करके क्या करेगा बच्चा cry करेगा ठीके तो आपन इसको समझते हैं कि moral reflex को moral reflex कहने का मतलब क्या हो गया when remove support below the head यानि बच्चे के सिर के नीचे से जैसे अपन support को हटाएंगे then क्या करेगा extremities बच्चे की किस और होगी बच्चा क्या करेगा extremities को फैलाएगा और extremities को फैलाना क्या कहलाता है अपना abduction बच्चा क्या करेगा abduction करेगा extremities को then उसके बाद में क्या करेगा addiction करेगा addiction करने का मतलब वापिस extremities को सिकूड़ेगा और बच्चे क्या करेगा जोर-जोर से रोने लगेगा ठीक है तो इसके अंदर तीन stage होती है तीन condition होती है जैसी बच्चे का support हटाया बच्चा क्या करेगा abduction करेगा then addiction और then उसके बाद में क्या करेगा बच्चा कराई करेगा very very important बात यह है कि बच्चे के अंदर यह moral reflex होता वो disappear कब होता है important बात तो यह होता है अपना 3 से 6 month के अंदर disappear होता है एक सब्द के अंदर पूछे तो कितना हो गया अपना 3 month के अंदर बच्चे के अंदर moral reflex absent हो जाता है और it indicates the brain development यानि अगर किसी बच्चे के अंदर moral reflex present है इसका मतलब इसका जो brain है वो एकदम अच्चे से develop हो चुगा है ठीक है तो यह brain development का अच्चे से एक अच्चा indicator माना जाता है ठीक है तो कहने का मतलब क्या हो गया moral reflex बच्चे के support हटाना है सिर के निच्चे के जैसे support हटाएंगे extremities में क्या होगा abduction होगा abduction होगा and then क्या होगा cry होगा important बांद यह एसके अंदर की यह जो भी है वो DCP रोज़ता 3-6 month की एसके अंदर पुचे तो के नोगे बही अपना 3-month बच्चे के नोगे बही आपना